हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग। मेरा नबील है। iOS eighteen dot five का बीटा वन एप्पल ने कर दिया रिलीज। एटीन डॉट फोर का आपने फाइनल स्टेबल वर्जन शायद अपने फोन पे इंस्टॉल किया होगा, शायद आप बीटा वर्जन पे होंगे, लेकिन एटीन डॉट फाइव भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगले अपडेट में क्या कुछ देखने को मिलने वाला है, वो अपडेट कैसा रहने वाला है और उसमें क्या नए फीचर्स आने वाले हैं, ये सब भी जानना आपके लिए जरूरी होता है। तो चलिए eighteen dot five beta one के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं अपडेट का साइज। तो अपडेट का साइज है seven point six five G B का, जो कि ह्यूमंगस साइज है, लेकिन इस साइज का अपडेट आपको शायद देखने नहीं मिलेगा जब आप अपडेट करेंगे फाइनल स्टेबल वर्जन पे इसके। क्यों ऐसा है? क्योंकि जो लोग एटीन डॉट फाइव पे अभी बीटा वन पे अपडेट कर रहे हैं उनको पूरा iOS जो है रीइंस्टॉल करके मिलता है, ताकि कोई भी इसमें ग्लिच हो, लैग हो, प्रॉब्लम हो या दिक्कत हो, तकलीफ हो तो वो सब यहाँ पे दूर हो जाए। एटीन डॉट फोर के बीटा से, एटीन डॉट फोर के स्टेबल से आप इस पे आएंगे तो इतना ही बड़ा अपडेट शायद आपको देखने मिलेगा। उससे पुराने वाले अपडेट से आएंगे तभी भी इतना ही बड़ा अपडेट शायद आपको देखने मिलेगा। एटीन डॉट फाइव beta one करने से पहले एटीन डॉट फोर पे मेरा फोन अपडेटेड था, ये आरसी वर्जन था, आरसी टू वर्जन था, लेकिन वही स्टेबल फाइनल वर्जन जो था वही था। तो यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस था one forty two point one two G B का, मोडेम फर्मवेयर था one dot five four dot zero three, build number था two two E two forty, जो आप लोग सभी अपने आईफोन पे चला रहे होंगे अगर एटीन डॉट फोर पे आपने अपडेट किया हो तो। इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है, इतनी लंबी लिस्ट दी हुई है, लेकिन ये एटीन डॉट फोर के ही लिस्ट है, मतलब उसमें क्या कुछ नया है वही यहाँ पे जो है कंटिन्यू हो रहा है। जो कुछ नया है आगे इसके अलावा वो मैं आपको समझा दूंगा। एटीन डॉट फाइव अपडेट करने के बाद iOS version eighteen dot five हो गया है। अवेलेबल फ्री स्पेस छह जीबी से घट गई है, तो यहाँ पे ये थोड़ी कंसर्निंग चीज है। मोडेम फर्मवेयर नया हमको देखने मिल रहा है one dot five four dot zero one, लेकिन अगर आपने एक चीज नोटिस की होगी तो यहाँ पे जीरो थ्री था, अब जीरो वन हो गया है, तो ये यहाँ पे चेंज पीछे की तरफ हुआ है, आगे की तरफ नहीं। बिल्ड नंबर की बात करें तो ये है twenty two F fifty forty two G, ये नया बिल्ड नंबर है जिसमें जी है, यानी कि बहुत दूर है अब इसका फाइनल स्टेबल वर्जन। अब इस वाले अपडेट में क्या चेंज आया है वो मैं आपको बताता हूँ क्विकली। बहुत ज्यादा कुछ इसमें नया नहीं है, देखते हैं लेकिन क्या नया है तो सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में जाते हैं, जनरल में, जनरल में जाते हैं अबाउट में, और अबाउट में यहाँ पे लिमिटेड वारंटी पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे आप एक नया पेज आपको लोड होता नजर आएगा। अब यहाँ पे कांट कनेक्ट बता रहा है, फिर से एक बार रीट्राई करता हूँ तो अभी ये कनेक्ट नहीं हो रहा है। मे बी इंडिया के लिए अभी ये अवेलेबल नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पे जो है आपके कवरेज के पूरे डिटेल्स और आपके पास एप्पल केयर प्लस है तो उसके पूरे डिटेल्स देखने मिल जाएंगे। सेकंड चीज जो यहाँ पे चेंज हुई है वो है फोटोज के अंदर, और फोटोज के अंदर जो है हम यहाँ पे चले जाते हैं रिसेंटली डिलीटेड में, इसको ओपन करते हैं इस एल्बम को, और यहाँ पे जो भी रिसेंटली डिलीटेड है आपके फोटोज वीडियोज है इसके अंदर आपको यहाँ पे नीचे देखने मिलेगा रिकवर ऑल या फिर डिलीट ऑल का ऑप्शन। तो यहाँ से डायरेक्टली आप डिलीट कर सकते हैं या रिकवर कर सकते हैं सारे फोटोज वीडियोज। ये चीज हमने पहले देखी थी एटीन डॉट फोर के पहले बीटा में, बाद में एप्पल ने इसको रिमूव कर दिया। तो एटीन डॉट फोर में ऐसा आपको देखने नहीं मिलेगा अभी, एटीन डॉट फाइव में एप्पल इसको रीइंट्रोड्यूस कर रहा है, तो रिकवर ऑल वगैरह डायरेक्टली आप यहीं से कर सकते हैं। इसके अलावा iOS eighteen dot five में कोई भी नया फीचर आपको देखने नहीं मिलेगा। जो भी नए फीचर्स थे एटीन डॉट फोर में आपने ऑलरेडी देख लिए है, तो एटीन डॉट फाइव में इतना ही नए फीचर्स थे और कुछ नहीं था। लेकिन इसमें बग फिक्सेस काफी सारे हैं तो वो चेकआउट करते हैं। ये इसके रिलीज नोट्स है, फीडबैक ऐप में रिलीज नोट्स नहीं देखने मिलेंगे अभी को फिलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे रिजॉल्व इश्यूज है काफी सारे, आप देख सकते हैं। राइटिंग टूल से रिलेटेड रिजॉल्व इश्यूज है, और यहाँ पे जो भी बग्स थे वहाँ पे अठारह पॉइंट चार के अंदर, वो यहाँ पे एप्पल रिजॉल्व करने की कोशिश करेगा। अठारह पॉइंट पाँच जो है ये बग फिक्सेस वाला ही अपडेट रहने वाला है मेजरली। बैटरी में लेके चलता हूँ आपको। iOS eighteen point four में तो अच्छी बैटरी लाइफ मिल रही है, यहाँ पे भी एक्सपेक्टेड है कि बैटरी लाइफ अच्छी होगी, लेकिन यहाँ पे बैटरी हेल्थ आपको बता देता हूँ हंड्रेड परसेंट थी, हंड्रेड परसेंट है। अपडेट की वजह से बैटरी हेल्थ गिरती नहीं है, रिकैलिब्रेट होती है, गिरनी होगी तो गिर जाती है। बैटरी का यूजेज जो है मैं बता नहीं सकता क्योंकि ये मेरा प्राइमरी डिवाइस नहीं, मेरा प्राइमरी डिवाइस है मेरा iPhone sixteen प्रो मैक्स। जब इसका फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा तब आपको मैं बैटरी लाइफ भी इसकी बता दूंगा अठारह पॉइंट पाँच पे कैसी बैटरी लाइफ आपको मिल रही है। स्टोरेज और नेटवर्क की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे स्टोरेज जो है अच्छा खासा घट गया है। छह जी बी जो है ये कोई छोटी चीज नहीं है जो यहाँ पे घट गई है। यहाँ पे क्यों घटी है यहाँ पे आपको देख के समझ आ जाएगा। आईफोन स्टोरेज में सिस्टम डेटा ट्वेंटी जी बी हो चुका है ऑलमोस्ट। ये फ्लक्चुएटिंग तो जरूर रहता है लेकिन ट्वेंटी जी बी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे कुछ दिन देना पड़ेगा हमको इसको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज होने के लिए। अभी जस्ट मैंने ये इंस्टॉल किया अपडेट, यहाँ पे भी इसीलिए जो है इतना ज़्यादा आपको सिस्टम डेटा नजर आ रहा है जो कि है अराउंड ट्वेंटी जी बी का। iOS का साइज देख लेते हैं तो यहाँ पे ये जो है नॉर्मल है fifteen point seven eight G B का, इसमें एप्पल इंटेलिजेंस ने भी अच्छी खासी जगह ली हुई है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऑफलोड करके रीइंस्टॉल करने की कोशिश करता हूँ ऐप्स को, तब शायद यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो भी बढ़ जाएगी और सिस्टम डेटा भी यहाँ पे जो यूज़ हुआ है वो घट जाएगा। नेटवर्क परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो अभी फिलहाल इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन एटीन पॉइंट फोर पे मैंने चेक किया तो बहुत अच्छा नेटवर्क परफॉर्मेंस है। होपफुली एटीन पॉइंट फाइव पे भी वैसा ही नेटवर्क परफॉर्मेंस रहे, लेकिन क्योंकि मोडेम फर्मवेयर चेंज हुआ है तो टेस्ट करना पड़ेगा हमको, चेक करना पड़ेगा कैसा रहता है इसका network performance. Overall general performance तो अच्छा ही है, कोई दिक्कत मुझे अभी लगी नहीं फिलहाल, कोई ग्लिचेस या लैग वगैरह नजर नहीं आ रहे, सब कुछ जो है स्मूथली और प्रॉपर्ली चलता हुआ नजर आ रहा है। आगे कुछ दिक्कत आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। गीकबेंच के स्कोर देख लेते हैं पिछला और अभी का, तो एटीन पॉइंट फोर के फाइनल स्टेबल वर्जन पे इसका स्कोर था thirty five seventy seven eight nine nine four और अभी घटकर थोड़ा सा मतलब हो गया है थर्टी फाइव सिक्सटी थ्री और एट एट सिक्स फोर, तो ज्यादा कुछ कम नहीं हुआ है। और eighty eight hundred eighty nine hundred ये जो है बहुत हायर साइड पे है और यहाँ पे बेस्ट स्कोर इसने निकाला था एटीन पॉइंट फोर पे। जीपीयू के बेंचमार्क्स भी देख लेते हैं तो हिस्ट्री में आपको लेके चल रहा हूँ मैं, यहाँ पे thirty three thousand two hundred seven था पिछला स्कोर और अभी भी थर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर ही है। थर्टी थ्री थाउजेंड बहुत अच्छा स्कोर है यहाँ पे हमको देखने मिल रहा है कंसिस्टेंटली। तो आपको दिक्कत कोई आनी नहीं चाहिए परफॉर्मेंस में या गेमिंग में आपके आईफोन के ऊपर। अपकमिंग अपडेट्स क्या कुछ आपको देखने मिलेंगे तो कैलेंडर खोलते हैं। कैलेंडर में आप देखेंगे कि नेक्स्ट वीक या उससे नेक्स्ट वीक में आपको इसका बेटा टू देखने मिलेगा, मोस्ट प्रॉब्ली जो है नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक में मिलेगा। और इसका फाइनल स्टेबल वर्जन जो है वो मई के महीने में आपको देखने मिलेगा। मई के बाद जब जून का महीना आएगा तो आपको एटीन पॉइंट सिक्स भी देखने मिलने वाला है, जब डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी होगा और उसी में लॉन्च होगा iOS nineteen. iOS nineteen में पूरा जो iOS system है वो एप्पल चेंज कर देगा और यहाँ पे बहुत ही ज्यादा डिफरेंट आपको नजर आएगा। iOS eighteen के मुकाबले काफी बड़ा अपग्रेड रहेगा iOS nineteen का। iOS nineteen में कौन से फोन्स पे अपडेट आएगा कौन से नहीं आएगा, मेरा क्या प्रेडिक्शन है उस पर भी अलग वीडियो बनाऊंगा, वो भी आप जरूर देखना। iOS eighteen point five beta one पे क्या आपको अपडेट करना चाहिए, अगर आप बेटास पे रहना पसंद करते हो तो अपडेट कर सकते हो। थोड़ी सी स्टेबिलिटी इसमें आपको मिल सकती है ज्यादा पुराने अपडेट्स के मुकाबले, स्टेबल अपडेट्स के मुकाबले, क्योंकि यहाँ पे अभी सिर्फ बग फिक्सेस ही चल रहा है एप्पल की तरफ से। लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा कि आप stable version iOS eighteen point four पे अपडेट कर लेना, क्योंकि बहुत ही अच्छा अपडेट है जो नया वाला एप्पल की तरफ से आया है। यही दिखानी दोस्तों iOS eighteen point five beta one की। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.